This is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग वीकली एनालिसिस करने वाले हैं 11 जनवरी से लेके करंट वीक का। निफ्टी एंड BankNifty एनालिसिस करेंगे और साथ में मैं आपको पांच स्टॉक्स बताऊं जिसमें आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो। सो, पहले एनालिसिस करते हैं निफ्टी। निफ्टी में अगर आप देखो डेली चार्ट पे क्लीन एंड क्लियर ट्रेंड अभी भी स्ट्रॉन्ग है। मैंने इस लेवल पे बाय दिया था 13,800 के आसपास और मैंने तभी आपको बोल दिया था 14,000 और 14,200 तक के टारगेट्स पॉसिबल है निफ्टी में और वो टारगेट अचीव हो चुके हैं। अब जो करंट कैंडल है, करंट लेवल है, यहाँ से भी स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रही है। लेकिन अगर आप नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल देखो तो 14,500 ये एक राउंड ऑफ नंबर है। यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट में थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर आप देखो लास्ट 10 दिन से एक भी बड़ा रेड कैंडल हमें देखने को नहीं मिला है, तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल सकता है 14,500 के लेवल के आसपास। तो अगर 14,480, 470 के आसपास मिलता है निफ्टी तो काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। 50-60 पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस रखना है और आप सौ डेढ़ सौ पॉइंट के लिए निफ्टी में शॉर्ट कर सकते हो। करंट लेवल पे आपको शॉर्ट नहीं करना है, 14,500 के आसपास आपको करना है। अगर आप निफ्टी का 15 मिनट का भी चार्ट देखो तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्लीन एंड क्लियर बड़े-बड़े ग्रीन कैंडल्स बन रहे हैं और काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ बन रहे हैं। तो वॉल्यूम अभी भी है, ग्रीन कैंडल्स अभी भी है, इसका मतलब अभी भी ट्रेंड कंटिन्यू है और यहाँ से हमें और सौ डेढ़ सौ पॉइंट की रैली देखने को मिल सकती है। पर 14,500 के आसपास कोई भी नेगेटिव प्राइस एक्शन बनता है तो डेफिनेटली 50-60 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ हम लोग सेल कर सकते हैं निफ्टी को 100 से 150 पॉइंट तक के टारगेट के लिए। BankNifty अगर आप देखो, मैंने कंटिन्यूसली लास्ट 2-3 वीडियो में बताया है कि निफ्टी स्ट्रांग है और BankNifty वीक है। BankNifty निफ्टी को फॉलो कर रहा है। तो अगर निफ्टी में थोड़ा बहुत करेक्शन हमें देखने को मिला, BankNifty में एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि BankNifty अभी भी अंडर परफॉर्मेंस कर रहा है और BankNifty अभी भी वीक है, लेकिन BankNifty निफ्टी को फॉलो कर रहा है इसलिए ऊपर जा रहा है। लेकिन अगर निफ्टी में थोड़ा बहुत भी करेक्शन हमें देखने को मिलेगा तो डेफिनेटली BankNifty में एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। तो BankNifty में आपको वेट एंड वॉच करना है। अभी फिलहाल यहाँ पे कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन नहीं बना है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो यहाँ से प्राइसेस अगर ये टर्न होता है तो डेफिनेटली एक शार्प फॉल हमें देखने को मिल सकता है। वापस ये 31,000, 30,500 तक आ सकता है। सो 1000-1500 पॉइंट का फॉल हमें देखने को मिल सकता है BankNifty में अगर ये टर्न होता है और काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ सेलिंग चालू होती है तो। तो आपको BankNifty में बाय करने की राय बिल्कुल भी नहीं होगी, आपको वेट एंड वॉच करना है। कोई भी नेगेटिव प्राइस एक्शन अगर मिलता है, कोई भी नेगेटिव कैंडल अगर मिलता है काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ, तो BankNifty में आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना, उससे ज्यादा स्टॉप लॉस मत रखना। नीचे में मुझे लगता है 500 से 700 पॉइंट का फॉल हमें इजीली देखने को मिल सकता है।
तो BankNifty में आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। BankNifty का अगर आप 15 मिनट का भी चार्ट देखो तो आप देख सकते हो clean and clear distribution phase में चल रहा है, ऊपर की तरफ कंसोलिडेशन हो रहा है। अगर ये नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देता है, 32,000 का लेवल अगर तोड़ता है तो 30,500, 30,000 के लेवल्स हमें इजीली देखने को मिल सकते हैं। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ BankNifty में आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है अगर कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन बनता है तो। तो आप डिस्कस करते हैं स्टॉक्स। मेरा निफ्टी पे व्यू थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग का है, इसलिए हम लोग ने चार स्टॉक सेल के सिलेक्ट किए हैं और एक स्टॉक बाइंग का सिलेक्ट किया है। मैं आपको लॉजिक भी बताता हूँ, हम लोग एनालिसिस भी करेंगे कि हम लोगों ने स्टॉक सेल क्यों दिया है और बाय में जी एंटरटेनमेंट क्यों सिलेक्ट किया है। तो सबसे पहला स्टॉक है एमएनएम फाइनेंशियल सर्विसेज। अगर आप देखो एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में था ये स्टॉक और यहाँ पर इसने बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न बनाया है। अगर इसका लो टूटता है तो एक करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है और ये 165, 170 तक आ सकता है, जो कि इसका प्रीवियस सपोर्ट था ये। तो 165 तक के टारगेट के लिए हम इसको सेल कर सकते हैं। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको मेरे Telegram Channel में बता दूंगा। लेकिन टॉप पे बेरिश एनगल्फिंग बना है, अगर इसका कंफर्मेशन कैंडल बनेगा तो डेफिनेटली एक करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक इंडिगो सेल है। इंडिगो सेल क्यों लग रहा है मैं आपको समझाता हूँ। अगर आप देखो यहाँ पे डबल टॉप फॉर्मेशन हुआ है, डबल टॉप के साथ में बेरिश एनगल्फिंग बना है। सो ये बेरिश एनगल्फिंग ज्यादा पावरफुल हो जाता है। क्यों पावरफुल होता है? क्योंकि यहाँ पे डबल टॉप भी है, आप देख सकते हो क्लीन एंड क्लियर। तो एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा, लेकिन इसमें मुझे लगता है 1600 तक ही आ सकता है स्टॉक, 1600 तक के लेवल दिखा सकता है। तो इसमें भी आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। थर्ड स्टॉक होगा हिंडाल्को सेल। हिंडाल्को का ओवरऑल जो ट्रेंड है वो ऊपर की तरफ ही है, लेकिन मैं आपको सेल क्यों बता रहा हूँ ध्यान से समझना। इसमें प्योर प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है ध्यान से देखो। ये इसका डबल टॉप था, यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट दिया है लेकिन ये लेवल को एक बार भी इसने रिटेस्ट नहीं किया है और अब रेड कैंडल बना है, तो मुझे लगता है यहाँ तक ये रिटेस्ट कर सकता है। इसमें ज्यादा बड़ा टारगेट एक्सपेक्ट मत करना, 254 तक का टारगेट हम इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है इस लेवल को ये रिट्रेसमेंट कर सकता है। ये ब्रेकआउट लेवल था इसका, सो 254 तक के टारगेट के लिए हम इसको ट्रेड कर सकते हैं। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। फोर्थ स्टॉक है भारती एयरटेल। भारती एयरटेल अगर आप डेली चार्ट देखो तो ये सप्लाई जोन में है। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है। ये अभी एक सप्लाई जोन में है। यहाँ से अगर आप देखो सप्लाई हमें देखने को मिल चुकी है और रेड कैंडल हमें देखने को मिल चुका है। मुझे लगता है यहाँ से एक शार्प फॉल देखने को मिल सकता है और ये 500 तक का लेवल्स इजीली रिटेस्ट कर सकता है भारती एयरटेल। सो इसमें 10-12% का फॉल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है, स्टॉप लॉस क्या होगा, मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। लास्ट स्टॉक है जी एंटरटेनमेंट बाय। जी एंटरटेनमेंट बाय मुझे क्यों लग रहा है ध्यान से सुनना। इसमें काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ बाइंग देखने को मिली थी फ्राइडे के सेशन में, और अगर आप देखो ये ब्रेकआउट लेवल के आसपास है। अगर ये ब्रेकआउट देता है सो नेक्स्ट टारगेट 260 265 का आता है इसमें, जो कि ये एक प्रीवियस रेजिस्टेंस है। उसके बाद 300 के लेवल का टारगेट आता है। तो यहाँ पर काफी एक अच्छा बड़ा अपमूव में देखने को मिल सकता है, लेकिन अभी तक इसने ब्रेकआउट नहीं दिया है, तो आपको इसको रेडार में रखना है, मार्केट वॉच में रखना है। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा, लेकिन अभी इसको करंट लेवल पे बाय नहीं करना, ब्रेकआउट होने दो।
ब्रेकआउट होगा तब हम लोग इसको बाइंग करेंगे, लेकिन अभी आपको इसको मार्केट वॉच में ऐड करके रखना है, ये ब्रेकआउट कभी भी दे सकता है। तो ये था पांच स्टॉक का एनालिसिस। ये पांचों स्टॉक्स के लेवल्स जो है ये मेरे टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएंगे। मेरा टेलीग्राम चैनल का नाम है Intraday ट्रेडर्स Manish Sharma. ये टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसमें आपको कैश लेवल Intraday ट्रेड्स भी मिलते हैं, प्लस ऑप्शंस बाइंग और ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं। तो ये पांचों स्टॉक्स कौन से लेवल पे बाय करना है, कौन से लेवल पे सेल करना है, ये पांचों स्टॉक्स के लेवल्स मैं यहाँ पर टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा। सो आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.